F1 Car Red Bull Racing के test drive Jake Dallas ने चलाई थी, जबके Kawasaki Ninja H2R का फोर्म प्रोफेशनल और मोर्टर साइकल रिसर की नंद सोफूलू सवार थे. Kawasaki ने लाइन क्रॉस करने में 9.43 सेकंड का टाइम लिया, F1 Car से 0.04 सेकंड अगे. ट्रैक के दो टाइटन्स एक दूसरे के खराफ करें हैं. First up, let's take a closer look at the Kawasaki Ninja H2R के super charge engine, advanced technology और ये based mind-blowing speed लगी की engineering का मोजज़ा है. 300 horsepower और a crop speed के back pushes the limits of words, possible on two wheels. तो फिर्स अब हम Formula 1 Car की बात करते हैं. ये machine automotive engineering car एक pinnacle है, जिसमें lightning force, acceleration और precision handling होती है. F1 Car चलाना, like nothing else on earth. Speed Geforce एक पुर जोश्ट जलबा है, जिससे बहुत काम लोग चानते हैं. तो viewers जैसा कि आप जानते हैं, कि ये दोनों machines रफ्कार और कार्टर्धी की हदूद को आगे पढ़ा रही हैं. लेकिन इन में से बिनक्ते की है, कवासा की ninja H2R की raw power, ओ या formula 1 car की तुरुस engineering. दोनों machine ने खोद को हकीकी speed difference थाबत किया. थैंक्स फॉर वाचिंग आस फॉर दिस एफिक शोडाउं और बजीर हाई ओक्टेंग कांटेंट के लिए like, comment और subscribe करना ना भूले. आपका और हो चुपिया.